हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और इस समय मैं एक्स पर हूँ और एक्स पर ये देखिए अतुल प्रसाद जी हैं। इन्होंने अभी अभी जो है दो मैसेज किए हैं बहुत इम्पोर्टेंट, और ये जो मैसेजेस हैं ये हैं Bihar TRE के परिप्रेक्ष्य में बहुत इम्पोर्टेंट, क्योंकि Bihar TRE को लेकर इस समय जो रिज़ल्ट आया है बहुत सारे इश्यूज़ हो रहे हैं, बच्चे उस रिज़ल्ट को रिज़ल्ट को लेकर कंफ्यूज हैं और कह रहे हैं कि इस रिज़ल्ट में धांधली हुई है, बहुत तरह की बातें यहाँ पर हो रही हैं। उसके साथ साथ काउंसलिंग भी चल रही है, ठीक है, काउंसलिंग चल रही है, काउंसलिंग हर जगह, और ये कहा जा रहा है कि 25 तारीख तक, 25 अक्टूबर तक हर हाल में काउंसलिंग पूरी कर ली जाए। तो यहाँ पर जो इनके दो मैसेज हैं उन दोनों मैसेज को पढ़ते हैं, ठीक है। पहला मैसेज तो ये है, देखिए 27 मिनट पहले, दूसरा फिर 22 मिनट पहले इन्होंने मैसेज किया है। तो पहले हम 27 मिनट पहले वाला मैसेज पढ़ते हैं जिसको लिखा है when we are dealing with such large numbers as in TRE, बहुत सारे नंबर्स में ये जो वैकेंसी आई थी 1,70,000 की लगभग टीआरई, इसके बारे में कहा जा रहा है कि इसको हम डील कर रहे हैं तो हमें मल्टी लेयर फिल्टरिंग की ज़रूरत पड़ रही है। क्यों? वीड आउट, वीड आउट का मतलब क्या है, जो कि बच्चे ऐसे हैं जिनका जिनके में रिज़ल्ट में कुछ गड़बड़ी है या जिन्होंने जो एग्ज़ाम में कुछ गड़बड़ी हुई है उसको फ़िल्टर करने के लिए, यानी कि अनवांटेड सब्सटेंस को निकालने के लिए हमें फ़िल्टरिंग की ज़रूरत है, और इस वजह से ये जो रिज़ल्ट है इसमें हमने मल्टी लेयर फिल्टरिंग निकाली है। This is what's going on, that's why all results are conditional. इसी वजह से हर रिज़ल्ट को हमने कंडीशनल रखा है, सशर्त रखा है कि अगर ऐसा होगा तो रिज़ल्ट बदला जाएगा, अगर वैसा होगा तो रिज़ल्ट बदला जाएगा, ठीक है, इस तरह से। Any vacancy arising out of this filtering, अगर इस फिल्टरिंग के बाद कोई वैकेंसी रह जाती है या वैकेंसी हमें रिक्त दिखती हैं तो will be filled filled by one or more supplementary result. Supplementary result निकाले जाएंगे, मतलब इसकी जगह दूसरा पूरक रिजल्ट निकाला जाएगा और उसकी जगह वो वैकेंसी भर दी जाएंगी। इसको लेकर यहाँ पर इस तरह से कहा है। अब इस ही जो मैसेज को हम पढ़ते हैं हिंदी में, हिंदी में भी मैंने इसको ट्रांसलेट कर लिया, वो मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ। चलिए पहले वो देखते हैं। देखिए दोस्तों, ये है उस मैसेज की हिंदी और पूरा यहाँ है। जब हम टीआरई जैसी बड़ी संख्याओं से निपट रहे हैं, यानी कि बड़ी संख्या में रिजल्ट दे रहे हैं, बड़ी संख्या में हमने ये एग्ज़ाम कराया है, तो अयोग्य लोग, जो वीड आउट कहा गया है, वीड आउट का मतलब अयोग्य, आपने देखा वीड मानो होता खरपतवार, फसल में जो खरपतवार हो जाती है उसको हम कहते हैं वीड, और उस खरपतवार को हम उखाड़ फेंकते हैं जब हमें अच्छी फसल चाहिए होती है।
तो वही बात इन्होंने की है। तो अयोग्य लोगों को हटाने के लिए मल्टी लेयर फिल्टरिंग हो गया, बहुत सारी परतों से, बहुत सारी फिल्टरिंग की परत से गुजरना है। पहले एक बार फिल्टर किया हमने, उसमें हमें कुछ कमियां लगी कि अभी कमियां रह गई, फिर दोबारा हमने उसको चेकआउट किया, देन तीसरी बार, चौथी बार, इस तरह से हम फाइनल में जब आएंगे तो बिल्कुल फेयर रिजल्ट इन्होंने देने की कोशिश की है, ये कहा गया है इन्होंने। मल्टी लेयर फिल्टरिंग की हमें आवश्यकता होती है, यही हो रहा है, यही किया जा रहा है, मल्टी फिल्टरिंग प्रोसेस अपनाई जा रही है। जो भी रिज़ल्ट आ रहा है उससे पहले हम बहुत सारे चरणों से गुजर रहे हैं जिससे कि हम रिज़ल्ट बिल्कुल साफ़ सुथरा दे दे सकें, और दिया है, ये बात कह रहे हैं। इसीलिए सभी परिणाम जो हैं सशर्त रखे गए हैं। सारी फिल सारी प्रोसेस से गुजरने के बाद अगर कोई कमी रह गई है तो उसमें एक चीज़ जोड़ दी है इन्होंने, सशर्त। सशर्त का मतलब क्या हुआ कि अगर ये वाला रिज़ल्ट हम दे रहे हैं लेकिन अगर कोई इश्यू होता है तो इस रिज़ल्ट को हम दूसरी तरह से देंगे, यानी कि सशर्त लग, शर्तें लगा दी गई हैं, कोई भी रिज़ल्ट कंफर्म नहीं है। इस फिल्टरिंग से उत्पन्न होने वाली होने कोई भी रिक्ति, अगर कोई रिक्ति बचती है, खाली जगह बचती है, तो एक या अधिक पूरक परिणामों से इसको भर दिया जाएगा। आया समझ में? यानी कि अगर इन्होंने फ़िल्टरिंग प्रोसेस अपनाई है, उन्हें लगता है कि कोई कमी रह गई है, कोई बच्चा कोई कोर्ट में केस कर रहा है कि ये गलत है, इसकी जगह ये भरा जाना चाहिए, या यहाँ पर ये प्रोसेस गलत की गई है, उसको इस तरह से होना चाहिए, तो इन्होंने इसीलिए सशर्त लगा दिया गया है कि अगर उन्हें वो पक्ष सही लगेगा तो भर्ती को थोड़ा सा बदल कर अपनी वैकेंसीज़ को पूरक परिणामों के द्वारा उसका दूसरा परिणाम निकाला जाएगा और उसके द्वारा उसको भरा जाएगा। तो पूरक से आप समझ जाइए, पूरक परिणामों का मतलब हम उसी की तरह दूसरा परिणाम भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये बात इन्होंने कही है कि पूरा हम यहाँ पर जो हमने रिज़ल्ट निकाला है इसको फाइनल ना समझें, इसको हमने सशर्त निकाला है, कुल मिला के ये है। और हमें लग रहा है अगर फिल्टरिंग के बाद कोई एक आध रिक्ति या दो चार रिक्ति या रिक्तियों की जो संख्या उनमें आगे पीछे कुछ होना है तो वो हम पूरक परिणामों से उसको भर लेंगे। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा कि दोस्तों क्या कहना चाह रही है बीपीएससी। अब आते हैं इनके सेकंड मैसेज पर। दूसरा मैसेज किससे रिलेटेड है वो भी देखते हैं, फिर पूरा इसका जो है हम एनालिसिस करेंगे। तो देखिए दोस्तों, अब हम फिर से अतुल प्रसाद जी के जो इनका एक्स का हैंडल है जिस पर ये मैसेजेस करते हैं उस पर आ चुके हैं और ये इनका दूसरा मैसेज है। इस मैसेज को ओपन करके देखते हैं क्या लिखा है। इस मैसेज में इन्होंने लिखा है वेरी सून, बहुत जल्दी, we will be declaring a cut out marks in all TRE paper. तो टीआरई के जितने भी पेपर हुए हैं Bihar TRE से रिलेटेड, टीचर से रिलेटेड, उसकी जो कट कट ऑफ है, बच्चे कट ऑफ मांग रहे हैं कि कितनी कट ऑफ आपने रखी है, पता तो चले। जो बच्चे सोच रहे हैं मेरे बहुत अच्छे नंबर हैं फिर भी मेरी जो है मेरा नंबर नहीं आ पाया, तो पता तो चले कि उसने उससे हाई कितनी मेरिट रही है।
जो कि उसका नंबर नहीं आया। कट ऑफ वास्तव में बच्चों को पता होनी चाहिए और ये सही बात भी है, क्योंकि जो बच्चे तैयारी करते हैं, पेपर देते हैं, उन्हें लगता है मेरे इतने नंबर में सिलेक्शन हो जाएगा, नहीं होता है तो वो ये जानना चाहते हैं कि मुझसे कितने हाई नंबर वाले का सिलेक्शन हुआ कि अगली बार मुझे और कितनी मेहनत करनी है। अगर आप कट ऑफ नहीं देंगे तो बच्चा डेफिनेटली समझेगा कि यहाँ पर धांधली हुई है। इसीलिए कट ऑफ जल्दी से जल्दी देने की बीपीएससी कोशिश करें तो वो ज़्यादा अच्छा है। और ये बात कह भी रहे हैं कि हम जल्दी ही, वेरी सून माने बहुत जल्द ही ये कट ऑफ आपकी जारी कर दी जाएगी, साइट पे अपलोड कर देंगे कि किस सब्जेक्ट की कितनी कट ऑफ रही, कौन सी जो वन टू फिफ्थ को लेकर भी, नाइन टेंथ को और इलेवन ट्वेल्थ को लेकर भी। तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, जिन बच्चों ने फॉर्म भरा है, जिनका नंबर आ गया वो तो काउंसलिंग करा ही रहे हैं, जिनका नहीं आया है उन्हें समझ में आ जाएगा कि लगभग कितनी कट ऑफ रही है, कंपटीशन कितना रहा है और आगे आने वाली वैकेंसी के लिए वो लोग सजग रहेंगे और डेफिनेटली उसके लिए उस जितनी अभी मेहनत की है उससे ज़्यादा मेहनत करेंगे। तो ये बात तो बहुत अच्छा मैसेज है यहाँ पर कि हम जो है कट ऑफ जो है जारी करेंगे। इसके साथ साथ जो पहले वाला मैसेज है उसमें आपने सशर्त लिख दिया, तो सशर्त का मतलब ही समझ जाइए कि अगर कोई कमी उन्हें लगेगी तो उसमें हो सकता है कोई चेंज हो, तो बिल्कुल फाइनल रिजल्ट आप मत समझिए कि उसमें कुछ अब अप एंड डाउन नहीं हो सकता है। रिज़ल्ट में अगर कुछ कमी रह गई है, फिल्टरेशन से कुछ कमी रह गई है फिल्टरेशन के बाद भी, तो भी वो उसका पूरक परिणाम निकाल सकते हैं। तो बिल्कुल आप चिंता मत कीजिए, जिन बच्चों को कोई कोई रिज़ल्ट में अगर कमी लग रही है तो आप जो हैं उसको लेकर जाइए, बीपीएससी में बात कीजिए, जहाँ भी आप बात कर सकते हैं डेफिनेटली बात कर दीजिए। अपनी बात रखने में कोई बुराई नहीं है, हर जगह अपनी बात अपने उच्च अधिकारियों से रख सकते हैं। तो यहाँ पर बस अब ये वेट है कि कट ऑफ देखते हैं कब तक आती है, और जैसे ही कट ऑफ आएगी तो सारे बच्चों के जो हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मोस्ट ऑफ the students के जितने भी डाउट्स हैं वो काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएंगे, मैं आपको बता रही हूँ। क्योंकि कट ऑफ ना आने से ना बच्चे को ही लगता है कि पता नहीं किस बच्चे को ले लिया गया, मेरे इतने अच्छे मार्क्स हैं दूसरे के कम हैं। अगर दूसरे कम वाले नंबर वाले बच्चे को लिया गया तो वो कोई ना कोई कैटेगरी में आ रहा होगा। जब भी आप कट ऑफ आएगी तो आप खुद समझ जाएंगे कि इस बच्चे के कम नंबर थे और इसका सिलेक्शन हुआ है तो ये इस वजह से हुआ है क्योंकि ये इस कैटेगरी में आ रहा था, तो इस वजह से, ठीक है, मैं उस कैटेगरी में नहीं आ रहा था। तो काफ़ी इश्यूज़ यहाँ पर क्लियर हो जाते हैं। तो ये दोनों जो इनके मैसेज थे काफ़ी इंपॉर्टेंट मैसेज हैं उन सब बच्चों के लिए जिनका रिज़ल्ट आया है, और जो बच्चों को लग रहा है कि रिज़ल्ट गलत है तो उसका उन्होंने हिंट भी दिया है। तो वीडियो अगर अच्छी लगी दोस्तों लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की वीडियो मैं आपको अपलोड करती रहती हूँ। धन्यवाद दोस्तों।